Welcome to class number 19। ये हमारी Active Passive की तीसरी क्लास है। पिछली दो क्लासेस में हमने प्रेजेंट टेंस और पास्ट टेंस के Active Passive के स्ट्रक्चर्स को हमने देखा था। आज का हमारा टॉपिक रहेगा फ्यूचर टेंस में passive voice के स्ट्रक्चर्स को देखना। अगेन यहाँ पर भी तीन पॉसिबिलिटीज हैं, पहला सिंपल टेंस, दूसरा परफेक्ट टेंस और तीसरा कंटिन्यूअस टेंस। तीनों को हम एक एक करके देखेंगे। सबसे पहले हमारा आएगा future simple passive. The future simple passive is usually found with will. Will के साथ आपको यहाँ पे कई बार शैल भी दिख सकता है। तो विल जो है ये हमें बताता है कि हम फ्यूचर टेंस की बात कर रहे हैं फ्यूचर सिंपल में। अब अगर हम स्ट्रक्चर की बात कर रहे हैं Active और passive voice के, इसे मैं बॉक्स में डाल देता हूं। ये है हमारे स्ट्रक्चर। अब जो पहला वाला स्ट्रक्चर है ये है हमारा Active voice का, और जो दूसरा स्ट्रक्चर है वो है passive voice का। तो अगर हम Active voice की बात करें तो यहां पर आएगा सबसे पहले हमारा सब्जेक्ट, फिर साथ में दिखेगा आपको या तो शैल या फिर will, depends upon subject क्या यहां पर आता है। वर्ब का हमारा फर्स्ट फॉर्म रहेगा और बाद में आएगा हमारा ऑब्जेक्ट। तो यहाँ पर सब्जेक्ट, फिर शैल या विल, फिर हमारा मेन वर्ब और फिर आखिरी में ऑब्जेक्ट। इसका जब हम पैसिव बनाएंगे तब आप देखेंगे ऑब्जेक्ट हम आगे लिख लेंगे जैसा हम सारे पैसिव में करते हैं। शैल और will as it is रहने वाला है। क्या चेंज आएगा? अगेन यहाँ पे बी का फॉर्म आएगा और वर्ब जो है हमें पास्ट पार्टिसिपल थर्ड फॉर्म की वर्ब हमें यहाँ पे यूज करनी है और आखिरी में बाय सब्जेक्ट। ये जो बाय सब्जेक्ट है ये कई बार ऑप्शनल होता है, लिख भी सकते हैं नहीं भी लिख सकते हैं। अब इस स्ट्रक्चर को हम समझते हैं अपने एग्जाम्पल से। The police will catch the thief very soon. तो आप देखेंगे यहाँ पे जो the police है ये है हमारा पुलिस जो है यहाँ पे ये हमारा हो गया सब्जेक्ट। Will आप देखेंगे ये स्ट्रक्चर का पार्ट है, यहां से आ रहा है। कैच अगेन आपका वर्ब है और किसे पकड़ेगा पुलिस? चोर को, थीफ। ये हमारा हो जाएगा ऑब्जेक्ट। तो ये हुआ हमारा Active voice. अब हमें बनाना है इस Active voice का passive voice, तो हम फॉलो करेंगे ये वाला स्ट्रक्चर। तो Active voice में जो ऑब्जेक्ट था उसे हम आगे लिखेंगे, ये हो गया हमारा ऑब्जेक्ट। फिर विल आपको दिखना चाहिए, शैल या विल, तो थिफ के साथ हम यहाँ पे विल को यूज करेंगे। फिर आपको बी दिखेगा, वो भी दिख गया। वर्ब का हमें थर्ड फॉर्म लिखना है, तो वर्ब जो था Active voice में वो था कैच, कैच का थर्ड फॉर्म होगा कॉट, तो ये आ गया हमारा कॉट जो कि है वर्ब थर्ड फॉर्म में। अब किसके द्वारा पकड़ा जाएगा, तो यहाँ पे हम बाय पुलिस लिख सकते थे, लेकिन हम उसे कई बार ओमिट कर देते हैं। क्यों कर देते हैं ये हम पिछली क्लासेस में सीख चुके हैं। तो ये था Active voice, ये है हमारा passive voice.
इस तरह से हम कन्वर्ट करेंगे फ्यूचर सिंपल टेंस में Active से पैसिव में। और इसके हम एग्जाम्पल देखें अगर passive voice के, the house will be finished, तो जो हमें ध्यान रखना है वो है क्या, will be और फिर जो हमारा मेन वर्ब है उसका थर्ड फॉर्म। जब भी आपको इस तरह का स्ट्रक्चर दिखे will be finished या will be और उसके साथ हमारे वर्ब का थर्ड फॉर्म, तो वो होगा हमारा फ्यूचर सिंपल में पैसिव। उसी तरह से an email will be sent, तो will be और भेजने का सेंड का जो हमारा थर्ड फॉर्म है वो है सेंड। अगेन यहाँ पर the power will be turned off between 2 P M and 5 P M, will be और यहाँ पे टर्न का थर्ड फॉर्म टर्नड। ये सारा जो तीनों एग्जाम्पल हैं ये है हमारे passive voice के। Passive voice भी किसमें, अगेन हम जो भी वॉइस देखेंगे उसमें हमेशा हम टेंस को बहुत ज़्यादा फोकस में रखते हैं। टेंस से ही हम पहचान लेते हैं, जब हम हमें ऑप्शंस मिलेंगे तो हम वहाँ पे एलिमिनेट भी आराम से टेंस के हिसाब से कर पाएंगे। तो ये सारे एग्जाम्पल हैं सिंपल पैसिव आपके, अ, फ्यूचर सिंपल पैसिव के। नेक्स्ट है हमारा future perfect passive. The future perfect passive is used to talk about events that will be finished at some point in the future. तो ये तो आपको पता है फ्यूचर परफेक्ट किस तरह से काम करता है, हम अपने टेंस वाले क्लासेस में ये सारी चीज़ें डिटेल में देख चुके हैं। तो मेन जो हमें देखना है वो है Active और passive voice कैसा होता है फ्यूचर परफेक्ट में। इसे मैं एक बॉक्स में डाल देता हूं। अब हम इसे डिस्कस करते हैं। तो ऊपर वाला जो स्ट्रक्चर है वो है आपका Active voice का, नीचे वाला जो स्ट्रक्चर है वो है passive voice का। अब स्ट्रक्चर वाइज अगर हम देखें तो पहले आएगा आपका सब्जेक्ट, साथ में आपको दिखेगा शैल या विल, यही हमें बताता है कि फ्यूचर की बात हो रही है। फिर आएगा हैव, ये हैव क्या काम करेगा, आपको परफेक्ट का सेंस देने का यहाँ पर काम करता है। फिर हमारा मेन वर्ब आ जाएगा और आखिरी में आएगा हमारा ऑब्जेक्ट। अब इस स्ट्रक्चर को जब हम पैसिव में कन्वर्ट करेंगे, ऑब्जेक्ट हमारा आ जाएगा आगे, शैल या विल एज इट इज रहने वाला है, हैव भी ऐसा ही रहेगा क्योंकि हमें परफेक्ट टेंस की यहाँ पर हम बात कर रहे हैं। साथ में यहाँ पर बीन जुड़ जाता है और वर्ब का हमें थर्ड फॉर्म लिखना पड़ता है, और आखिरी में बाय सब्जेक्ट। अगेन ये लिख भी सकते हैं, ये नहीं भी लिख सकते हैं, बाय सब्जेक्ट वाला पार्ट। अब इस स्ट्रक्चर को हम यहाँ पे कंपेयर करेंगे अपने एग्जाम्पल से। The mechanic will have fix the car by 5 P M. तो मैकेनिक जो है वो एक्टिवली हमारा यहाँ पे काम कर रहा है, तो ये यहाँ पे द मैकेनिक हमारा सब्जेक्ट हो जाएगा। विल और हैव ये आप देखेंगे स्ट्रक्चर के पार्ट हैं। यहां पर आपका दिख गया वर्ब, क्या फिक्स करेगा, कार को फिक्स करेगा, तो कार हमारा हो गया यहाँ पे ऑब्जेक्ट। ये बात हुई Active voice की।
अब इसे जब हम पैसिव में कन्वर्ट करेंगे तो अगेन जो हमारा Active में जो ऑब्जेक्ट था उसे हम आगे लिख लेंगे, तो the car यहाँ पर हमें दिख गया आगे। फिर will have been, will have been ये स्ट्रक्चर का पार्ट है पैसिव का। वर्ब जो है थर्ड फॉर्म में, तो फिक्स का थर्ड फॉर्म फिक्स्ड, ये हमारी मेन वर्ब है। बाय फाइव पी एम, इसके द्वारा हम ये भी लिख सकते थे कि बाय मैकेनिक, लेकिन उसे हमें लिखने की जरूरत नहीं है क्योंकि जो भी आपकी गाड़ियां हैं वो मैकेनिक ही रिपेयर करते हैं। तो कई बार जब सब्जेक्ट हमारा अंडरस्टूड रहता है तब तब हम अपने सब्जेक्ट को passive voice में हटा सकते हैं या नेग्लेक्ट कर सकते हैं। अब ये हमने देखा active voice और passive voice का स्ट्रक्चर। अब इसी में फ्यूचर परफेक्ट में हम चार और एग्जाम्पल इसके देख रहे हैं। ये सारे एग्जाम्पल हैं आपके passive voice के। Every ticket will have been bought, तो मेन चीज जो मुझे देखनी है वो है स्ट्रक्चर। तो यहाँ पे will have been और आखिरी में खरीदने का ये जो थर्ड फॉर्म आपका वर्ब भी आपको दिख गया, तो will have been bought, ये वाला स्ट्रक्चर मैं बेसिकली आइडेंटिफाई कर रहा हूँ। सिंपली स्ट्रक्चर देख के, टेंस को देख के हम आंसर अपना लगा देते हैं। तो Active passive voice को करना बहुत आसान होता है अगर आपको टेंस और ये स्ट्रक्चर्स पता हो, बस ये दो चीजें देखनी पड़ती हैं और आपके Active passive voice voice के क्वेश्चंस बहुत आसानी से सॉल्व हो रहे होते हैं। हरी अप और all all the good seats will have been taken already. Again यहाँ पे आप देखेंगे will have been और फिर टेक का यहाँ पे हो गया taken. The park will have been cleaned by tomorrow, will have been और क्लीन का third form cleaned. Will those letters have been sent out before lunch time. अब ये क्वेश्चन मार्क यानी हमारा क्वेश्चन सेंटेंस है। क्वेश्चन सेंटेंस में क्या होता है, जो हमारा हेल्पिंग वर्ब होता है वो हमारे सब्जेक्ट के साथ इंटरचेंज कर दिया जाता है। मतलब वो जो हमारा स्ट्रक्चर होता है वो होता है इन्वर्टेड फॉर्म का। तो विल आपको पहले दिख गया, have been sent ये आपको यहां पर दिख गया। ये भी हमारा passive voice का स्ट्रक्चर फॉलो कर रहा है किसमें, क्वेश्चन सेंटेंस में। तो इतनी हमने बात करी अपने फ्यूचर परफेक्ट पैसिव की। अब हमारा बचता है लास्ट वाला टेंस जो कि होता है फ्यूचर कंटिन्यूअस पैसिव। अब फ्यूचर कंटिन्यूअस पैसिव में passive voice पॉसिबल नहीं होता है, तो ये हमारे लिए एक अच्छी बात है, हमें एक चीज कम पढ़नी पड़ेगी, एक स्ट्रक्चर कम पढ़ना पड़ेगा। तो फ्यूचर कंटिन्यूअस पैसिव के जब भी सेंटेंसेस हो गए तो उसमें उसका पैसिव हम कभी भी नहीं बनाते हैं। तो जब इसके पैसिव नहीं बनते हैं तो ऑब्वियस सी बात है इस पर क्वेश्चन भी नहीं आने वाला है, तो हमें इसमें ज़्यादा दिमाग लगाने की जरूरत अब नहीं है। नेक्स्ट हम चलते हैं अब अपने ग्रामर रूल्स की तरफ।
पहला रूल है आपका रूल नंबर 55। तो ऑलरेडी 54 रूल्स हम कवर कर चुके हैं। Gerund if preceded by a pronoun that pronoun must be in possessive case. अगर जेरंड आता है आपके प्रोनाउन के पहले तो वो जो आपका प्रोनाउन होगा वो पॉसेसिव केस में होना चाहिए। Sheetal emphasised me going there. अब यहाँ पे गोइंग ये क्या है आपका? जेरंड है। उस जेरंड के पहले क्या आ रहा है आपका? मी। मी क्या डिनोट करता है आपका? प्रोनाउन। अब ये जो मी है क्या ये आपका पॉसेसिव केस में है? नहीं है, इसलिए ये सेंटेंस आपका हो गया गलत। सही सेंटेंस क्या होगा? Sheetal emphasised my going there. तो गोइंग आप देखेंगे आपका जेरंड है, माय क्या है आपका? पॉजेसिव केस बनाता है। ये सेंटेंस आपका सही है। तो Sheetal emphasised my going there. If gerund is preceded by a pronoun, pronoun है उसके बाद अगर आपका जेरंड आता है तो आपका ये जो प्रोनाउन है ये किसमें होना चाहिए? पॉजिटिव केस में होना चाहिए। Rule number 56, the present perfect continuous tense is used for an action that began in the past and still going. तो ये तो हमें पता है कंटिन्यूअस टेंस है प्रेजेंट परफेक्ट का। It is used with adverbials of time introduced by since या फॉर या फिर हाउ लॉन्ग। कैसे, उसे हम एग्जांपल से समझ लेते हैं। How long are you working in the in this office. तो जो सेंस है जो मैं पूछना चाहता हूं वो ये है कि आप कितने समय, कितने टाइम से इस ऑफिस में काम कर रहे हैं। अब यहाँ पे क्या हो रहा है, how long are you working, ये आर की वजह से यहाँ पे प्रॉब्लम है, इसलिए ये सेंटेंस हो जाएगा गलत। सही सेंटेंस क्या होगा, हमें लिखना पड़ेगा प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूस टेंस में। तो वो उस टेंस को किस तरह के स्ट्रक्चर बनाता है हमें, how long have you been working in this office, ये अब सही हो जाएगा। हैव यू बीन, ये हमें पता है स्ट्रक्चर का पार्ट होगा और आखिरी में वर्किंग, ये हमारा कंटिन्यूस वाली बात हमें बता रहा है। हैव यू बीन, ये हमारा प्रेजेंट परफेक्ट, वर्किंग वाला कंटिन्यूस। तो जो टेंस यहाँ पर इस तरह के स्ट्रक्चर्स में यूज होना चाहिए वो होगा प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूस टेंस। तो कई बार हम बोलचाल में ऊपर वाला ये वाला सेंटेंस हम यूज कर लेते हैं जो कि गलत होता है। How long are you working in this office, तो ये सेंटेंस गलत है। तो अगली बार से जब भी आप लिखें या बोलें तो ये छोटी-छोटी चीजें आपको ध्यान रखनी है। Rule number 57, a verb when preceded by a preposition must be a gerund. A verb when preceded by a preposition must be a gerund. इस चीज को हम एग्जांपल से समझते हैं। They were punished for come late. अब आप देखेंगे फॉर क्या है आपका, प्रीपोजिशन है।
कम आपका यहाँ पे क्या आ रहा है, आपका वर्ब आ रहा है। अब वर्ब जो है वो कब आ रही है, आपकी प्रीपोजिशन के बाद आ रही है। तो जब भी इस तरह के प्रीपोजिशन के बाद आपकी वर्ब आएगी तो वर्ब जो है वो जेरंड फॉर्म में होनी चाहिए, इसलिए ये वाला सेंटेंस आपका गलत है। सही सेंटेंस क्या होगा, they were punished for coming. तो आप देखेंगे फॉर आपका प्रीपोजिशन है, कम जो था वो आपका वर्ब था, उसका हमने जेरंड बनाया, तो फॉर कमिंग लेट। अब ये आपका सेंटेंस सही हो गया। तो सिंपल सा छोटे छोटे रूल थे, जब भी आपको प्रीपोजिशन दिखे उसके बाद आपका वर्ब आए तो जो वर्ब है वो आपका जेरंड फॉर्म में होना चाहिए। दूसरी बात, जब भी इस तरह के सेंटेंस होते हैं, how long have you been working, आप कितने समय से इस ऑफिस में काम कर रहे हैं या फिर आप कितने समय से यहाँ पर वेट कर रहे हैं, तो तब आप हमेशा जो टेंस यूज करेंगे वो होगा आपका प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस। दूसरा, जब भी आपका यहाँ पे प्रोनाउन आए और उसके बाद आपका जेरंड आए, तो जेरंड के पहले जो आपका प्रोनाउन होगा वो हमेशा पॉजिटिव केस में होना चाहिए। तो ये थे हमारे तीन रूल्स जिन्हें आज हमने देखे। अब हम कर लेते हैं आज के क्वेश्चंस को। I will write a letter, तो अगेन हमें एक्टिव पैसिव में हम बात कर रहे हैं। I will write a letter, तो अगेन ये तो सिंपली मुझे दिख रहा है कि ये active voice है, प्लस विल मुझे बता रहा है कि ये फ्यूचर टेंस की बात हो रही है, और फ्यूचर टेंस में भी कौन सा सब पार्ट है ये, फ्यूचर सिंपल। तो फ्यूचर सिंपल के लिए स्ट्रक्चर क्या होगा, a letter is written by me, ये तो कैंसिल हो जाएगा क्योंकि इज रिटन बाय मी ये तो टेंस ही आपने चेंज कर दिया, यहाँ पे फ्यूचर टेंस है, यहाँ पे आप प्रेजेंट टेंस कर दिया, तो ये आपका गलत हो गया। A letter will be written by me, ये हो सकता है। तीसरा अगर हम देखें, a letter has been has written to me, ये भी गलत है। फिर a letter has been written by me, ये भी आपका गलत है। आपको टेंस नहीं चेंज करना होता है। अगर यहाँ पे फ्यूचर टेंस है तो ये जो आपका पैसिव बनेगा वो भी फ्यूचर टेंस में रहना चाहिए। ऑप्शन नंबर बी आपका सही हो जाएगा। प्लस इसमें अगर आप स्ट्रक्चर देखें तो यहाँ पर जो आपका ऑब्जेक्ट था active voice में वो आपका पहले आ गया लेटर, फिर विल एज इट इज दिखा, साथ में आपको पता है कि बी दिखता है स्ट्रक्चर में, और यहाँ जो राइट था उसका हमने थर्ड फॉर्म बनाया, तो a letter will be written by me. Rahul will pass the message, Rahul will pass the message, ये कैसा है, active voice का सेंटेंस हो गया। अगेन विल पास, तो इससे मुझे पता चल गया कि ये फ्यूचर सिंपल टेंस की बात हो रही है। और फ्यूचर सिंपल टेंस में अगेन जब हम पैसिव बनाएंगे तो ऊपर जैसा ही हमें स्ट्रक्चर दिखना चाहिए। द मैसेज जो, जो कि ऑब्जेक्ट है हमारे एक्टिव में वो पैसिव में आके हमारा आगे दिखना चाहिए। द मैसेज सब में दिख रहा है, ठीक है। अब विल पास्ड बाय राहुल या वुड बी पास्ड, वुड बी तो हट जाएगा, सब में विल विल दिख रहा है मतलब फ्यूचर है, टेंस जो है वो मेजरली आपका फ्यूचर है। अब हम बात करेंगे स्ट्रक्चर के हिसाब से। हमें पता है कि जब हम फ्यूचर सिंपल पैसिव बनाते हैं तो उसमें स्ट्रक्चर क्या फॉलो होता है, विल के बाद बी आता है। यहाँ पर नहीं दिख रहा विल के बाद बी, यहाँ पर भी नहीं दिख रहा, सिर्फ ऑप्शन नंबर डी में आपको दिख रहा है। The message will be passed by Rahul. तो सिंपली आपको टेंस देखना है, स्ट्रक्चर देखना है और ऑप्शंस को एलिमिनेट करते जाना है।
The packet will be delivered to your house. अब आप देखेंगे यहाँ पे विल बी और वर्ब का आपको थर्ड फॉर्म दिखा, इसका मतलब ये जो सेंटेंस गिवन है ये आपका passive voice में है, इसे हमें कन्वर्ट करना है active voice में। The packet will be delivered to your house. अब वो पैकेट कौन डिलीवर करेगा? कोई ना कोई तो करेगा, कौन करेगा वो इंपॉर्टेंट नहीं है। तो अगेन यहाँ पे आप देखेंगे योर पैकेट इज डिलीवर्ड या समवन विल डिलीवर, ये हो सकता है। He delivers the package, he delivers the packet, ये तो आपने टेंस चेंज कर दिया, इसे हम कैंसिल कर देंगे। The packet would be delivered to your house, would be delivered, ये भी नहीं होगा। अब बचता है ए या बी। इज आप देखेंगे यहाँ पे योर पैकेट इज डिलीवर्ड, तो अगेन ये भी हम कैंसिल कर देंगे। क्यों? क्योंकि यहाँ पे आपने टेंस चेंज कर दिया है। अगर ये आपका फ्यूचर में है तो बाकी जो आपका पैसिव Active है वो भी तो फ्यूचर में होना चाहिए। तो Active Passive में जब भी हम इंटरचेंज करते भी हैं तो टेंस नहीं चेंज करते हैं। तीन चीज़ें तो आपकी उसी से एलिमिनेट हो गई। ऑप्शन नंबर बी बचता है, वही आपका आंसर हो जाएगा। इसे भी हम स्ट्रक्चर वाइज चेक कर लेते हैं। समवन, तो ये आप बन गया आपका सब्जेक्ट। यहाँ पे सब्जेक्ट मिसिंग था। The packet will be delivered, तो कौन डिलीवर करेगा? कोई ना कोई करेगा। कौन करता वो इंपॉर्टेंट नहीं था। आपको पता है कि ऊपर भी मैंने आपको बताया था अभी कि जब हम passive voice बनाते हैं तो आखिरी में जो बाय सब्जेक्ट होता है उसे हम कई बार एलिमिनेट कर देते हैं, जब हमारा सब्जेक्ट जो है वो अंडरस्टूड सा होता है। तो यहाँ पे हम अब active voice में हमें सब्जेक्ट तो लिखना पड़ेगा, इसलिए हमने यहाँ पे समवन को सब्जेक्ट बनाया, विल Active Voice में स्ट्रक्चर है, वर्ब आपका डिलीवर, तो विल डिलीवर ये बन गया आपका फ्यूचर सिंपल। और आपका वॉइस कौन सा है ये active voice. They will demolish the entire block. Again आप देखेंगे विल डिमोलिश, ये है आपका Active Voice का। अब इसका हमें बनाना है passive voice, तो एंटायर ब्लॉक जो है वो आपका बन जाएगा मेन, आगे ऑब्जेक्ट पहले दिखेगा आपको। पहले हम चेक कर लेते हैं टेंस को। द एंटायर ब्लॉक विल, ये फ्यूचर में है, ठीक है। The block may be, may be का तो यहाँ कोई रोल नहीं है, इसे हम एलिमिनेट कर देंगे। फिर द एंटायर ब्लॉक विल, तो ये भी फ्यूचर में है, इसे भी हम छोड़ देंगे अभी। The entire block is being, is दिख गया मुझे तो इसे मैं एलिमिनेट कर दूंगा। अब मेरे पास बचा ए और सी। अब इसमें हम स्ट्रक्चर, स्ट्रक्चर को चेक कर लेते हैं। अगर हम सी वाला देखें, the entire block will be demolished, तो विल दिख गया, बी दिख गया और डेमोलिश का थर्ड फॉर्म, तो ये सही आंसर होना चाहिए। अगर हम एक ही बात करें, the entire block will have to be demolished, तो विल हैव इस तरह का स्ट्रक्चर फ्यूचर सिंपल में फॉलो नहीं होता है, तो ऑप्शन नंबर सी हमारा आंसर हो जाएगा। Question number five, the principal will announce the results. तो again the principal will announce, ये आपका फ्यूचर सिंपल Active voice का सेंटेंस है। द प्रिंसिपल आपका सब्जेक्ट है, विल स्ट्रक्चर है, अनाउंस आपका वर्ब है। क्या अनाउंस करेंगे? रिजल्ट को। तो रिजल्ट आपका ये ऑब्जेक्ट है, तो द रिजल्ट्स आपके पहले दिखेगा जो कि आपको सब में दिख रहा है। अब हम यहाँ पे चेक कर लेते हैं हमारे टेंस को। तो पहले वाले में विल है तो ये हो सकता है, बी वाले में वर आ रहा है, ये तो आपने पास्ट कर दिया, ऐसे हम हटा देंगे। यहाँ पर विल दिख रहा है तो ये हो सकता है, आर अनाउंस्ड ये आपने प्रेजेंट टेंस कर दिया तो इसे भी हम हटा देंगे। तो दो ऑप्शन सिंपली हमने टेंस देख के ही हटा दिए। अब हमारे पास बचे दो सेंटेंस जो कि फ्यूचर टेंस के हैं, इनमें हम लगा देंगे अपना स्ट्रक्चर। तो यहाँ पर फ्यूचर सिंपल वाला हमारा ये सेंटेंस है ये। अगर हम ऑप्शन नंबर ए को देखें, द रिजल्ट्स will have announce, तो आपको पता है कि विल हैव वाला स्ट्रक्चर फ्यूचर सिंपल में नहीं आता है, तो एक ही आपके पास ऑप्शन बचा, ऑप्शन नंबर सी। इसका भी अगर हम स्ट्रक्चर देखें, द रिजल्ट्स ये पहले आना चाहिए तो वो दिख गया, विल बी स्ट्रक्चर का पार्ट है, अनाउंस का आपने थर्ड फॉर्म बना दिया अनाउंस्ड, किसके किसके द्वारा? बाय द प्रिंसिपल। तो ये आपका करेक्ट passive voice का स्ट्रक्चर बन गया फ्यूचर सिंपल पैसिव का। Question number six, will the locust have damage our crops. अब आप देखेंगे यहाँ पे आपको विल दिखा और यहाँ पे हैव दिखा और यहाँ पे डैमेज्ड। ये स्ट्रक्चर जो है हैव विल हैव की वजह से क्लियरली आपको समझ में आ रहा है कि ये फ्यूचर परफेक्ट टेंस है। अब ये active voice है या passive voice है, तो ये आपका active voice है, इसे हमें कन्वर्ट करना है passive voice में। तो passive voice में कन्वर्ट करने के लिए विल हैव, उसके साथ हमें क्या दिखना चाहिए? बीन। तो जहां पर भी विल हैव बीन वाला स्ट्रक्चर दिखेगा उसे हम टिक करेंगे। इस इसे हम चेक कर लेते हैं। Will our will will our crops be damage, तो यहाँ पर हैव बीन नहीं दिखा, इसे हम हटा देंगे। Will our crops have been damage by locust, ये हो सकता है। Will our crops have damaged, यहाँ पे बीन वाला पार्ट नहीं दिखा तो ये हट जाएगा। Will our crops been damaged, यहाँ पर हैव मिसिंग है तो ये भी हम हटा देंगे। एक ही ऑप्शन बचता है, option number B, will our crops have been और फिर वर्ब का थर्ड फॉर्म डैमेज्ड। तो ये आपका फॉलो कर रहा है फ्यूचर परफेक्ट पैसिव के स्ट्रक्चर को। Question number seven, I shall have charge the battery. I shall have charge the battery, shall have charge. तो इसने मुझे बता दिया कि ये फ्यूचर परफेक्ट टेंस चल रहा है और active voice का ये सेंटेंस है, इसे हमें कन्वर्ट करना है फ्यूचर परफेक्ट पैसिव में। तो शैल हैव चार्ज्ड स्ट्रक्चर में मुझे क्या दिखना चाहिए? शैल हैव बीन चार्ज्ड। अब इसे मैं ऑप्शन में चेक कर लेता हूँ। The battery shall be charge, इसे हम हटा दूंगा। The battery shall have been charge by me, charge की जगह थर्ड फॉर्म यूज होना चाहिए था, इसलिए मैं इसे एलिमिनेट कर रहा हूँ। The battery shall have been charged by me, ये हो सकता है। The battery shall have been charging, charged होना चाहिए थर्ड फॉर्म, ये तो आईएनजी फॉर्म बन गया, इसलिए डी भी हट जाएगा। हमारे पास बचेगा ऑप्शन नंबर सी। स्ट्रक्चर सही फॉलो कर रहा है वो। द बैटरी यहाँ पर आपको पहले दिख गया, फिर शैल आ गया, हैव आ गया, बीन आ गया और फिर चार्ज का थर्ड फॉर्म आपका चार्ज्ड आ गया।
ये स्ट्रक्चर पूरा फॉलो हुआ आपका फ्यूचर परफेक्ट पैसिव का। Pakistan will not have formulated a cogent policy on terrorism. Pakistan will not have formulated, will not मुझे क्या बता रहा है कि नेगेटिव सेंटेंस है, तो उससे हमें कोई फर्क नहीं पड़ता। विल नॉट के बाद हमें दिखा हैव और यहाँ पे मुझे दिखा फॉर्मुलेटेड, तो इसका मतलब ये जो है विल हैव की वजह से मुझे इतना समझ में आ गया कि ये है हमारा फ्यूचर परफेक्ट। और अगर हम देखें तो Pakistan will not have formulated, तो ये active voice की बात हो रही है। इसे हमें कन्वर्ट करना है passive voice में। Passive voice में स्ट्रक्चर क्या दिखेगा, will not have been formulated, उसी चीज को मैं चेक कर लूंगा। A cogent policy on terrorism will not have been formulate by Pakistan. अब आप देखेंगे यहाँ पे फॉर्मुलेट दिखा, जबकि मुझे थर्ड फॉर्म चाहिए पैसिव में, इसलिए ए को मैं करूंगा एलिमिनेट। दूसरा, a cogent policy on terrorism will not have been formulating by Pakistan. Again यहाँ पे आईएनजी फॉर्म दिखा, इसलिए मैं हटा दूंगा इसे। यहाँ थर्ड uh, हमारे इसके ऑप्शन की बात करें, the cogent policy on terrorism will not have been formulates, again formulates दिखा, इसे भी मैं हटा दूंगा। ऑप्शन नंबर डी हमारा बचेगा, विल नॉट हैव बीन, और थर्ड फॉर्म हमें दिखा फॉर्मुलेटेड। तो सिंपली मैंने यहाँ पे देखा फॉर्मुलेट का मुझे थर्ड फॉर्म ही यहाँ पे चाहिए था, तो फॉर्मुलेटेड यहाँ पे मुझे दिखना चाहिए था हमारे ऑप्शंस में, जो कि सिर्फ एक ही ऑप्शन में दिख रहा है। दूसरी बात, यहाँ पे जो डी वाला ऑप्शन है वो इन हमारे स्ट्रक्चर को पैसिव, जो हमारा फ्यूचर फ्यूचर परफेक्ट पैसिव का स्ट्रक्चर है उसे पूरी तरह से फॉलो कर रहा है। Anamika shall help Tripti in her English lessons. Shall दिखा, फिर हमें दिखा help. Anamika shall help Tripti in her lessons. Shall की बात हो रही है, मतलब अगेन ये फ्यूचर टेंस है, इसका हम बनाएंगे। अभी अगर हम बात करें टेंस कौन सा चल रहा है एग्जैक्टली, जो तीन फॉर्म होते हैं उसमें यह है हमारा फ्यूचर सिंपल, तो इसका हमें बनाना है फ्यूचर सिंपल पैसिव। तो तृप्ति को हम आगे करेंगे, तृप्ति हमें दिख रहा है ए बी और डी में, सी में को हम एलिमिनेट कर देंगे। अब हम एक एक ऑप्शन को चेक करते जाते हैं। Tripti shall be help, shall be के बाद हेल्प नहीं होगा, हेल्प्ड होना चाहिए, थर्ड फॉर्म होना चाहिए हेल्प का, तो ऑप्शन नंबर ए एलिमिनेट हो जाएगा। दूसरा वाला Tripti shall be helping, ING form नहीं होना चाहिए, थर्ड फॉर्म होना चाहिए, तो ऑप्शन बी भी एलिमिनेट हो जाएगा। एक ही ऑप्शन बचा ऑप्शन नंबर सी। इसका भी स्ट्रक्चर अगर हम देखें, तृप्ति शैल बी हेल्प्ड, तो शैल बी और फिर हेल्प का थर्ड फॉर्म हेल्प्ड, ये आपका सही ऑप्शन हो जाएगा। Last question, shall he not take the ECG. Again ये आपका क्वेश्चन मार्क का सेंटेंस है और शैल आपको दिख गया तो फ्यूचर टेंस की बात हो रही है, और आपको यहाँ पे हैव वाला कोई भी स्ट्रक्चर नहीं दिख रहा है, मतलब अगेन ये वाला जो क्वेश्चन है ये है आपका फ्यूचर सिंपल का। Shall he not take ECG, तो ये आपका active voice है, इसका हमें बनाना है passive voice.
एक एक ऑप्शन को हम चेक करते जाएं। Shall the ECG not be take by him, तो यहाँ पे टेक नहीं टेकन होना चाहिए, थर्ड फॉर्म, ये ऑप्शन को हम हटा देंगे। Shall the ECG not be took, took नहीं होना चाहिए, ये भी इसे भी हम हटा देंगे। Shall the ECG not be takes, ये भी एलिमिनेट हो जाएगा। ऑप्शन नंबर डी आपका बचेगा। तो शैल आपको दिखा, नॉट बी वाला स्ट्रक्चर आपको दिखा और टेक का थर्ड फॉर्म टेकन आपको दिखा। तो फ्यूचर सिंपल पैसिव का structure option number D follow कर रहा है। तो इस तरह से हम क्वेश्चंस को इस तरह के सॉल्व करते हैं। आज हमने पूरा फ्यूचर वाला, फ्यूचर टेंस में किस तरह से पैसिव का स्ट्रक्चर बनता है उसे हमने देख लिया। फ्यूचर कंटिन्यूअस में पैसिव नहीं बनता है तो एक चीज़ हमारे लिए बर्डन कम हो गई। सिर्फ हमें दो चीज़ देखनी है फ्यूचर में, या तो फ्यूचर सिंपल होगा या फिर फ्यूचर परफेक्ट होगा। फ्यूचर परफेक्ट वाला कैसा दिखेगा, उसमें आपको हैव वाला स्ट्रक्चर दिखेगा, तो उससे हम पहचान लेंगे। फ्यूचर परफेक्ट को जब हम पैसिव में कन्वर्ट करेंगे तो फिर विल या शैल हैव बीन और फिर वर्ब का थर्ड फॉर्म वो हम देख लेंगे। तो अब हमारे लिए फ्यूचर टेंस में पैसिव बनाना या एक्टिव बनाना, किसी भी वॉइस को कन्वर्ट करना, इंटरचेंज करना, अब हमारे लिए काफ़ी आसान हो गया है। तो इन चीज़ों को आप प्रैक्टिस करिए, क्विज देते रहिए इन चीज़ों का, और अगर कुछ आपको डाउट हो आज की क्लास में तो आप डाउट सेशन में आके मुझसे पूछ लीजिएगा। एक्टिव पैसिव की अभी एक या दो क्लास में अब इसमें और लूँगा। तो मिलते हैं आपसे अगली क्लास में।